तो स्वागे ते आप सब भी काज के इस नीए वीडियो में मैं हूँ रितेश और आप देख रहे हैं ग्याने रेज आज में अन्बॉक्सिंग करने वाल हो इस माइक्रोफोन का जो की बोया कमणी के तरप से है और जिसका अगंज हैं अनल आ है तो ये वह वाक्स जिस में आप को ऊपर के साइट पर आपको इसमें बोया लिखा हुआ मिल जाता है और साथ में लिखा हुआ है लवालियर म जाता है तो साथ में आपको qa bill दो है तो इसके मेद स्मार्टफॉन, केमकोडर्स, DSLR, बाद में ओडियो रिकोडर्स और PC सबके साथ यह एक अच्छी बात है बेक साइड पर आपको इसमें कुछ फीचर्स मिल जाते हैं जो कि मैंने आपको बता दिया है कि यह जो मैक्रोफॉन है वो स्मार्टफॉन, DSLR, केमेरा, ओडियो रिकोडर्स सबके साथ यह एक अच्छी बात में इसमें लिखा हुआ है कि यह जो मैक्रोफॉन इसमें आपको बेग्राण विस भी काफी कम मिलेगा लेकिन यह जो मैक्रोफॉन है मैंने वो एमेज़न से 800 रुपीस से भी कम में पर्चेस किया है तो अगर आप यह मैक्रोफॉन पर्चेस करना चाते हैं तो इसकी लिक मैंने डिस्क्रिशन ने डाल दिये तो उत्र से जाके आप पर्चेस कर सकते हैं की माचेस का अब चलो बौक्स को जली इसम ओपन कर लेते हैं तो बौक्स को ऊपन कने पर हमें दो चीज़ मिलती है एक तो लेदर का केश का और इसके साथ हमें युजर मिनेयल गाइड मिलती है इसकी मद़त से आप जान सकते कि इसको microphone को आप कैसे setup कर सकते हैं लेकिन इसकी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी क्योंकि इतना difficult पी नहीं है एकदम easy microphone को setup करना वह मैं आपको आगे बताऊंगा और आगे बात करें तो यह जो लेधर का case है वह भी इसकी quality काफी अच्छी है तो गया कमणी ने काफी अच्छा लेधर केश प्रवाइड किया है अब इसमें से हम अंदर से microphone को बाहर निकलते हैं और देखते हैं कि अंदर दूसरा भी हमको क्या क्या इसके साथ मिलती है तो यह microphone और इसकी केबल के बात करें तो इसका जो केबल है वो काफी लंबा है तकरिबन 20 फिट लंबा है तो अगर आप आउटसाइड में वीडियो सुटिंग कर रहे हैं या दूर से आप वीडियो सुटिंग कर रहे हैं तो आपको यह बहुत काम इसके उपर आप उसका जो स्पॉंज आता है फॉम वह इसमें आप फिट कर दोगे तो आपका जो बेक्राउंड नहीं से वह काफी कम हो जाएगा वह मैं आपको आगे बताऊंगा कि कैसे करना है और यह इसका एडिप्टर जिसमें आप देख सकते हो कि इदर आपको एक मााइक्रोफोन के सब्द flavor को तो ऑद में आग यह स्मार्टों के साथ इसको यूँज करने क 15 विघून पर दो तो यह स्मार्टों के साथ स्मार्पोन के साथ एक लाएगा तो एक डम इज़िए है इसको यूज होना और हम जान लेते हैं कि हमें इसके साथ और भी याठ रह तो चल्ली से हम SSR को निकाल लेते हैं इसमें से पाउच में से और देखते हैं तो SSR में हमें एक button size की LR44 बैटरी मिलती है और साथ में इसमें हमें एक clip भी मिलती है जिसकी मदद से आप इसको microphone को clip on कर सकते हो और आगे बात करें तो आगे हमें इसमें हमें एक form मिलता है जिसकी मदद से आप इसमें microphone में इसके उपर ये यूज करके आप background noise level को काफी कम कर सकते हो और last में हमें मिलता है जो है वो है connector जिसकी मदद से आप इसको audio recorder के साथ connect कर सकते हो तो बस SSR में इतना है अब मैं आपको बताता हूं कि यह सब चीजे उसको आपको फिट कर देंगे और बात में इसका button बंद करेंगे अब हमें आगे क्या करना है कि यह जो microphone है मेने डिक्षा आपको वह वाला फॉंग CHAP तो यह इसे तो घुमा ने आपrab कि यह वाला जो है उसके उपर फिट हो गया है अब हमें क्या करना है कि हमें आगे एक क्लिप मिली थी तो जली से वह क्लिप को भी इसमें हम लगा लेते हैं तो क्या करना है कि यह वाली जो क्लिप है वह इसके उपर हमें इसको बिठाना है तो यह जो हमने फॉर्म लगा है उस तो मैं अब आपको इसका कुछ voice sample ले देता हूं ताकि आपको भी मालूम परे कि इसका voice जो है वो केसा आता है actual में तो अभी जो आवाज मेरी आप सुन रहे हैं वो सिता जो मेरा होबाल का microphone है उसको मैंने use किया हुआ है तो अभी जो आवाज मेरी आप सुन रहे हैं वो यह वाले microphone से आपको आ रही है तो आप चेक कर सकते हैं कि इसकी sound quality कैसी है उसमें आपको आसमा जमिन का फर्क नजर आएगा तो दोस्तों आपको इसकी voice quality के बारे में पता चल गया होगा कि इसकी voice quality कैसी है अगर आप एक नई youtuber है और अभी चनल स्टार्ट किया है और आपका budget कम है तो मेरा recommendation यहीं रहेगा कि आप ये वाला microphone ही purchase करें अगर आप ये वाला microphone purchase करना जाते हैं तो इसकी link में ने description नीचे डाल दिये वहाँ से जाकि आप purchase कर सकते हैं इसके कुछ pros or cons है जिसके बारे में बात करें जिसका जो सबसे बड़ा plus point है यह है कि इसका जो cable है उसकी लंबाई 20 feet की है तो आप अगर outdoor में shooting करना जाते हैं तो आराम से आप shooting कर सकते हैं और दूसरा plus point यह है यह microphone का कि यह जो microphone है वह smartphone, PC और DSLR camera तिनों के साथ compatible है तो यह बहुत बड़ा plus point है इसमें कॉंस की बात करें तो इसमें मुझे कोई लेकिन हाँ मैंने एक बात नोटिस की कि यह जो microphone है वह background का noise भी थुड़ा ले लेता है लेकिन उसका भी solution है अगर आपके पास PC में ODA City का software है तो उसकी मदद से आप इसको remove कर सकते हैं तो बस इतना ही था आज का वीडियो आसा करता हूं कि आपको पसंद आया होगा अगर व बंदे मात रम